तो दोस्तों इस वीडियो में ये light जो है वो वो रिपेयरिंग करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। और यहाँ पर देख सकते हो ये ऑन नहीं हो रहा है और इसमें प्रॉब्लम क्या है वो सारा जानेंगे लोग, क्योंकि इसको मैंने पहली बार खोल रहा हूँ, इससे पहले मैंने कभी नहीं खोला है। तो इसको एक विदेशी light आता है, शायद उसी तरीके से इसमें भी सिस्टम कुछ दिया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं इसको, ये तो डायरेक्ट ही निकल गया इसमें से, हमको लगा कि इसमें जो है गुना काटा होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। और यहाँ पर इसका वायर जो है छोड़ दिया है। तो यहाँ पर जो देख सकते हो एक टेप साटा हुआ है जो कि रुई की तरह दिखता है, स्पॉन्ची थोड़ा रहता है। और यहाँ पर जो है मैं पहले सोल डिसोल्डिंग कर लेता हूँ, पॉजिटिव वाला वायर है, और इसको जो है निकालने की कोशिश करता हूँ यार ये किस तरीके से निकलेगा, क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और मैंने सोचा कि चलो बैटरी को निकाल कर देखते हैं। तो बैटरी को बहुत मेहनत करने के बाद गाइस मैं अंदर के साइड से ठेल रहा था कि शायद उस पीछे के साइड से फेंक देते, लेकिन ये नहीं फेंक रहा था। और यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैं इसको घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ ये घूम भी नहीं रहा है। और मैंने इसे किसी तरीके से यहाँ पर जो है बैटरी को जो है निकाल लिया, यहाँ पर देख सकते हो। ओके गाइस, तो यहाँ पर देख सकते हो पूरा वायर वगैरह जो भी है सारा यहाँ पर उखड़ गया है बिल्कुल ही। और इसके अंदर ये पूरा खोखला सा दिखलाई दे रहा है। और इसके अंदर देख सकते हो कि आईसी वगैरह लगे हुए हैं। तो मैं आपको पूरे ओपन करके दिखलाऊंगा। तो यहाँ पर का जो बॉटम है वो मैंने रिमूव कर लिया और मुझे कोई तरीका नहीं मिला, तो मैंने कुछ इस तरीके से इसको निकालने की कोशिश किया है। और यहाँ पर ये मतलब निकल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर लेकिन एक ये भी है कि इसका अब जो पाइप है वो फट गया है, यहाँ पर देख सकते हो पूरा ब्रेक हो गया है। उसके बाद हमने पीसीबी को अलग कर दिया है, यहाँ पर देख सकते हो। और सारे को जो है अलग अलग पार्ट पुर्जा जो भी है सारा टोटल अलग हमने कर दिया है, यहाँ पर देख सकते हो। जो भी इसका सामान वगैरह है सारे के सारे हमने जो है अलग कर दिया है इसके। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या थी कि ये ऑन नहीं हो रहा था, तो सबसे पहले इसका बैटरी का जो वायर है उसको हम लोग चेंज करेंगे लो। तो मैं वायर को जो है यहाँ पर चेंज कर दे रहा हूँ, दूसरा वायर यहाँ पर लगा रहा हूँ। और इसका टेप जो है साट दे रहा हूँ। और यहाँ पर एक led था तो इसको भी मैं अंदर के साइड से जो है अंदर डाल दे रहा हूँ। इसको ये अंदर नहीं जा रहा है यार, इसमें एक कांटा की तरह लगा हुआ है, फिर भी मैं दूसरे साइड से डाल दिया। तो यहाँ पर देख सकते हो अच्छे तरीके से ये फिट हो गया है। तो आप लोग जो है कभी भी इस light को निकालना तो इसी तरीके से निकलेगा, इसके सिवा कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है। हाँ, अगर आपके पास कुछ अगर अंदर के साइड से मारते हो तो आईसी वगैरह ब्रेक होने का डर रहता है। तो यहाँ पर एक जो बैटरी का पॉजिटिव वाला है उसको मैंने सोल्डिंग कर दिया, उसके बाद अगले वाला जो light है उसको मैंने लगा दिया है, ताकि इसका वायर को जो है हम लोग पहले सोल्डिंग कर सके, क्योंकि इसका वायर जो है छूट गया था। तो इसके वायर को मैंने सोल्डिंग कर दिया है। तो इसका वायर पर लिखा हुआ था एल वन माइनस और एल टू प्लस, ठीक है। तो मैंने एल टू और एल माइनस को मतलब सोल्डिंग कर दिया, क्योंकि लाइन मतलब एल मतलब होता है लाइन, ठीक है। अब बी मतलब होता है बैटरी, जहाँ पर बैटरी का पोजीशन दिया होगा तो वहाँ पर बी वन लिखा होगा, ये नेगेटिव, अब बी प्लस लिखा होगा वो पॉजिटिव है, ठीक है। तो बैटरी को इसी तरीके से शॉर्ट भाषा में जो है लिखा जाता है, यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर तीन पॉइंट दिया गया था जो कि कॉमन कर लिया गया है बैटरी का और light का, तीनों पॉइंट को जो है कॉमन कर लिया गया है इसमें से। और यहाँ बी प्लस देख सकते हो लिखा हुआ है, यहाँ पर बैटरी का वायर जोड़ सकते हो, तो मैंने कॉमन किया हुआ है। तो इसमें जो है कहीं पर भी आप बैटरी का सोल्डिंग वायर कर सकते हो, लेकिन नेगेटिव वाला इसमें जो दिया गया है वो जहाँ जो भी दिया गया है वहीं पर सोल्डिंग करना होगा। यहाँ पर बैटरी का नेगेटिव पॉइंट जो है सोल्डिंग करना होगा। तो मैं यहाँ पर आप लोग जब भी खोलना तो आप लोग को ये ध्यान में रखना है कि जहाँ पर बी लिखा हुआ है वहाँ पर बी प्लस लिखा होगा या बी माइनस लिखा होगा, ठीक है। तो वो चिन्ह दिया जाता है उसमें सोल्डिंग का, ठीक है, कि आप लोगों को ये बैटरी जो है अच्छे से वर्क करेगा। उल्टा मत जोड़ना वरना ये आईसी जो है गर्म हो सकता है। तो मैंने गलती से एक बार उल्टा जोड़ दिया था तो आईसी बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था और ये अच्छे से वर्क भी कर रहा है, यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद मैंने बैटरी जो है इसका अंदर इंस्टॉल कर दिया और इंस्टॉल करने के बाद से दोस्तों मैंने इसको चार्ज में लगाने लगाया तो इस यहाँ पर इसका एलईडी जो है रिमूव हो गया था, मतलब इसका एलईडी जो है गिर गया था और ये चार्ज में लगाते वक्त जो है काम नहीं कर रहा था, मतलब काम कर रहा था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर एलईडी एक नहीं जल रहा था जो कि जलना चाहिए, रेड एलईडी था। तो इस, इस समय मैंने एक एलईडी लिया इसको चेक करने के लिए और बैटरी के वायर को हमने छुड़ा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है देख सकते हो एक ग्रीन एलईडी जल रहा है। इसके जगह पर दोस्तों S M D L E D था, तो यहाँ पर देख सकते हो वो गिर गया है, मुझे अभी भी दिखलाई दे रहा है, लेकिन इसको अब हम लोग सोल्डिंग नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये जो है एस एम डी से बैठाया जाता है और यहाँ पर पुश बटन भी है, तो यहाँ पर इसको बैठाना मतलब उसको ख़राब करना वही मतलब हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बैठाने के लिए मैंने यहाँ पर पिछले वीडियो में ये एल ई डी खड़ा हुआ था, S M D L E D, जो कि एल ई डी में से निकाला हुआ था फाइव नाइन वोल्ट का एल ई डी में से। तो यहाँ पर जो इसमें हमने वायर दो जोड़ दिया है और मल्टीमीटर से चेक कर कर पॉजिटिव के साइड पॉजिटिव जोड़ देना है और नेगेटिव के साइड नेगेटिव जोड़ देना है। तो एक साइड जो है पॉजिटिव है और एक साइड नेगेटिव है, तो मैं नेगेटिव वाले वायर को नेगेटिव के साइड सोल्डिंग कर दूंगा, पॉजिटिव वाले साइड से पॉजिटिव को सोल्डिंग कर दूंगा। लेकिन दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर मैं ही सोल्डिंग का ज़रूरत पड़ेगा, नहीं है तो मेरे तरह इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर पतले वाला तो मेरे पास नहीं है, मोटा वाला सोल्डिंग है, उसी से मैं सोल्डिंग कर दिया हूँ, यहाँ पर देख सकते हो। और सोल्डिंग करने के बाद light को जो है अच्छे तरीके से बिल्कुल बैठाना है। पीछे के साइड में आप लोग कुछ पेपर का टुकड़ा वगैरह डालकर फेविक्विक से चिपका सकते हो ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैंने बहुत ही सावधानी से बैठा दिया। अब जो है चेक कर लेते हैं लोग। तो यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छा ब्राइटनेस देने लगा और ये हमारा अच्छे से वर्क करने लगा। तो यहाँ पर जो है ये सारा जो है प्रोसेस हो गया है। और यहाँ पर देख सकते हो जो यहाँ पर जो मैंने आगे का साइड एलईडी light बढ़ा है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा है, इसके साथ साथ वो भी जो है ग्लो कर रहा है। तो यहाँ पर पॉजिटिव वाला बैटरी का मैंने जोड़ दिया है क्योंकि इसको निकालना था तो इसको भी मैंने सोल्डिंग कर दिया, बाकी सारे चीज़ को असेंबल कर दिया। बारी है इसके टेस्टिंग की। तो यहाँ पर देख सकते हो जो है light जो है इसमें जल रहा है, यहाँ पर देख सकते हो।
और पूरी तरीके से यहाँ पर सारे light मैंने ऑफ कर दिया। और यहाँ पर देख सकते हो वाइट कलर का एलईडी जो है यहाँ पर ग्लो कर रहा है, काफ़ी अच्छा खासा ब्राइटनेस है। और इसका और इसका भी ब्राइटनेस काफ़ी ज़बरदस्त है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग एडजस्ट भी कर।